वाडी पुलिस स्टेशन के डीबी पथक व अन्न व औषधि प्रशासन टीम ने गुरुवार को लावा गावा में एक निकृष्ट बर्फी के कारखाने पर छापामार कार्रवाई की। बताया गया कि दीपावली को ध्यान में रखकर तीन दिन पूर्व ही कारखाना शुरू कर दिया था। दो कढ़ाई में दूध से निर्मित बर्फी सेफेलाइट का उपयोग किया जा रहा था, जो सेहत के लिए हानिकारक है। 555 किलो बर्फी की कीमत एक लाख उन्नीस हजार एक सौ दस रुपए का माल कारखाने में ही सील कर दिया। बताया गया कि कारखानों के लिए अन्य औषधि प्रशासन विभाग व ग्राम पंचायत की अनुमति भी नहीं ली गई। बिना अनुमति के ही कारखाना चल रहा था। दूध, मिल्क पाउडर, शुगर से बर्फी बनाई जाती थी। जोधपुर राजस्थान निवासी मेघराज बिसु सिंह राजपुरोहित ने कारखाना शुरू किया था। दिन भर कारखाने का शटर बंद कर अंदर में बोगस बर्फी का निर्माण कर रहा था, जिसके बाद जांच कर बर्फी के सैंपल जांच के लिए लैब में भेजे गए। लैब की रिपोर्ट आने के बाद मामला दर्ज करने की जानकारी अन्न व औषधि सुरक्षा अधिकारी ललित सोयामी ने दी। तीन दिन पहले शुरू हुए बोगस बर्फी कारखाने की गुप्त जानकारी गुरुवार को सुबह पाँच बजे डीबी के इंचार्ज अविनाश जयभाई को मिली। डीबी पथक ने इसे गंभीरता से लेकर गुरुवार को सुबह आठ बजे अपने दलबल के साथ लावा गावा में चल रहे बोगस बर्फी कारखाने पर पहुंचे तो कारखाने का शटर बंद था, लेकिन अंदर बर्फी का निर्माण चल रहा था। पथक ने शटर को खोला व कारखाने में प्रवेश करते ही बोगस कारखाने का खुलासा हुआ। कारखाने में स्वच्छता का अभाव दिखाई दिया। गंदगी में ही बर्फी की निर्मित हो रही थी। पीएसआई अविनाश जयभाई ने अन्न व औषधि प्रशासन अधिकारी ललित सोयाम को सूचना दी। सोयाम तुरंत घटनास्थल पर पहुंचे व कारखाने पर कार्रवाई की। कार्रवाई करीब पाँच घंटे चली। वाडी police DB incharge Avinash Jaybhai, Pramod Giri, Santosh Upadhyay, Durgadas Makde, Shivshankar Rothe, अन्न व औषधि प्रशासन सुरक्षा अधिकारी ललित सोयाम, एस एस महाजन, नमूना सहायक अरुण सौदे ने कार्रवाई को अंजाम दिया। डीसीपी नुरुल हसन, एसीपी अशोक बागुले इनके मार्गदर्शन में पीआई प्रदीप सूर्यवंशी के नेतृत्व में PSI DP incharge Avinash Jaybhai ने कार्रवाई को अंजाम दिया। दिवाली का त्योहार आते ही लोगों में मिठाई का हर्ष निर्माण होता है। इस बीच बड़ी मात्रा पर मिठाई की निर्मित होती है, परंतु मिठाई किस तरीके से खरीदना है और स्वास्थ्य के लिए कौन सी मिठाई स्वस्थ है, यह भी देखना बहुत ज़रूरी है। इस तरीके की अवैध मिठाई बनाने वालों का पर्दाफाश करके नागरिकों ने स्वास्थ्य की और सावधानी बरतने की अपील INBCN news करता है। वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट, INBCN news nagpur.